हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को black & white photo को कलर कैसे बनाना है उसके बारे में बता रहा हूँ Photoshop में। अभी क्या है, पहले आप क्या करो, अभी इसमें क्या है, पहले एक फ़ोटो ले लेता हूँ, फाइल में आके ओपन बोलता हूँ। सो अभी क्या है, एक फ़ोटो ले लेता हूँ। अभी समझो कौन सा भी आप black & white photo आप लेते हो तो यूजुअली क्या रहता है, वो पुराना रहता है। अगर पुराना है बोले तो उसको थोड़ा डस्ट वगैरह लग के थोड़ा उसका टोन थोड़ा अलग रहता है। थोड़ा अभी देखो इसमें थोड़ा टोन अलग लग रहा है, ओके, थोड़ा रेडिश टोन है। इसको पहले आप क्या कर लेना है, इसका मोड, मोड क्या है अभी आरजीबी है, ओके। पहले इसको मैं क्या कर लेता हूँ, इमेज मोड, मोड को क्या है आरजीबी है, इसको मैं ग्रे स्केल कर लेता हूँ। ग्रे स्केल करने से क्या हो गया, ये black & white हो गया, ओके। इसको मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ। अभी ये कंप्लीट black & white हुआ है। अभी इसको मैं अंडू करूंगा तो अभी देखो थोड़ा रेडिश टोन दिख रहा है, ओके। अभी मैं फिर से अंडू करता हूँ तो ये पहले का अभी जो इसको मैंने क्या किया, मोड ग्रे कर लिया है, तो अभी black & white दिख रहा है, ओके। सो अभी इसको क्या है, आप इमेज में आके इमीडिएट आपको क्या करना है, फिर से आरजीबी करना है। अगर समझो आप ग्रे मोड रख के अगर आप ब्रश लेके कुछ कलर लेता हूँ, अभी मैं फोरग्राउंड में क्या है, एक दूसरा कलर ऐसे लेके इसको मैं ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो क्या हो रहा है, ऐसे ग्रे आ रहा है, ओके। अभी देखो कलर लिया है फिर भी वो ग्रे दिख रहा है। ग्रे क्यों दिख रहा है बोले तो एक्चुअली उस फाइल का मोड ही ग्रे है। अभी ये उसका मोड क्या है, इधर ग्रे दिखा रहा है आपको, ओके। इसीलिए क्या है, मोड जैसे ही आप ग्रे करते हो बाद में इसको क्या करना है, इमेज मोड आरजीबी करना है। आरजीबी हम क्यों कर रहे हैं, यूजुअली हम फोटो क्या है लैब को प्रिंट के लिए भेजते हैं। अगर समझो कौन सा भी फोटो आप वर्क कर रहे हो उसको अगर आप ऑफसेट प्रिंटिंग के लिए भेज रहे हो बोले तो तब आपको क्या करना है, सी एम वाई के रख के वर्क करना है, ओके। ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, ऐसे आरजीबी रख के इसको मैं क्या बोलता हूँ, ओके बोल देता हूँ। आरजीबी हो गया। अभी मोड क्या हो गया इसका, आरजीबी हो गया। ग्रे करने के बाद आरजीबी किए, आरजीबी करने के बाद अभी क्या है, एडिटिंग कर लेता हूँ। अभी एडिटिंग के लिए क्या है, वैसे हम पॉलीगॉन लेजो टूल भी ले सकते हैं और इधर पेन टूल भी ले सकते हैं। थोड़ा इसमें क्या है, अभी छोटे छोटे पोर्शन से एडिटिंग करने के, इसलिए मैं क्या करता हूँ, पॉलीगॉन लेजो टूल लेके इसको थोड़ा जूम कर लो, जूम करके एडिटिंग करो। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर क्लिक करके ऐसे लेता हूँ। इधर एडिटिंग स्टार्ट करने से पहले, एडिटिंग पॉलीगॉन लेजो टूल से एडिटिंग स्टार्ट करने से पहले आपको क्या देखना है, ये न्यू सिलेक्शन है। अभी इधर क्या है, वन पिक्सल इसका फेदर है, एंटी अलाइज क्या है, एक्टिव है। अगर चाहे तो आप फेदर ज़्यादा चाहिए तो बाद में आप कर सकते हो, ओके। लेकिन अभी स्टार्टिंग में क्या रखना है, एक ही पिक्सल रख के मैं एडिट कर लेता हूँ। अभी इसको क्लिक करके क्या करो आप, इसे एडिटिंग कर लो।
ओके, सो अभी इसमें ये एक, अभी देखो स्किन और हेयर्स इधर मर्ज हुआ है थोड़ा, तो इसलिए अभी मैं क्या करता हूँ इसको थोड़ा बाहर से ऐसे ले लेना। ये बाहर से क्यों ले रहा हूँ ये मैं आगे आपको बताऊंगा। ओके, अभी के लिए क्या है सिर्फ ऐसे ऐसे बाहर से थोड़ा बाहर से एडिटिंग कर लेते हैं। ओके, सो अभी इसको क्या है ऐसे एक इमेज, इसको क्या है ऐसे एडिटिंग करके स्किन, स्किन टोन जहाँ पे है सिर्फ उतना ही एडिट कर रहा हूँ मैं। अगर समझो कौन सा भी आपका ग्रुप फोटो है, तो अगर ग्रुप फोटो है तो ग्रुप में जितने भी लोग हैं सब लोगों का एक बार आप स्किन एडिट कर लेना। स्किन एडिट करके ही आपको कलर देना है, सबका स्किन एक ही बार एडिट कर लेना है। क्यों बोले तो वो कलर चेंज नहीं होना। ओके, जिसका कलर डार्क रहता है उसका डार्क आ जाता है, जिसका लाइट रहता है वो ऑटोमेटिक हो जाता है। ओके, अभी इसमें क्या है ऐसे एडिटिंग कर लेता हूँ मैं। इतना होने के बाद जैसे ही वो उधर जहाँ से आपने स्टार्ट किया है उधर आने के बाद आपको क्या है ऐसे अभी देखो नज़दीक आ गए हम। सो अभी इसको क्या है ऐसे इधर आके इसको क्या है ऐसे डबल क्लिक कर लेता हूँ, यानी ज्वाइन हो गया। अभी ये एडिटिंग कंप्लीट हो गया। इस एडिटिंग को क्या है हम सेव कर सकते हैं। अभी सिलेक्ट में आके इसको क्या करता हूँ सेव सिलेक्शन, सेव सिलेक्शन बोल के इसको मैं एक नाम देता हूँ। नाम क्या है जो है वही दे देता हूँ, स्किन करके दे देता हूँ। ओके, ओके बोल दिया। अभी इसको क्या करो थोड़ा आप जूम कर लो ऐसे। अभी मैं इधर क्या करता हूँ इधर लिप्स एडिट कर लेता हूँ। ओके, ऐसे एडिटिंग कर लो। अगर गलती से इधर उधर गया तो आप क्या है ऐसे डिलीट कर सकते हैं, नहीं तो बैक स्पेस आप दे सकते हैं। ओके, इसको ऐसे क्या है एडिटिंग कर लेता हूँ। ओके, कंप्लीट ऐसे एडिटिंग कर लो। इतना एडिटिंग होने के बाद अभी क्या है ऐसे बीच में स्पेस है। अगर मैं वैसे ही इसको कलर देता हूँ तो ये दांत का कलर भी चेंज हो जाता है, टीथ का कलर क्या है वो भी चेंज हो जाता है। सो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ आल्ट पकड़ना है। आल्ट पकड़ने से क्या होता है इधर माइनस में आ रहा है। आल्ट पकड़ के एक बार आप अंदर की तरफ इधर एज पे क्लिक करो और छोड़ दो। आप कंटिन्यू करो तो क्या होता है वो कंप्लीट होने के बाद अपने आप उतना पोर्शन क्या है माइनस हो जाता है। अभी इसको क्या है ऐसे एडिटिंग किया। सो अभी क्या हो गया ये अंदर का जो पोर्शन है इतना माइनस हो गया। सो माइनस होने के बाद अभी इसको सिलेक्ट में आके सेव सिलेक्शन बोलो। सेव सिलेक्शन बोल के अभी मैं क्या बोलता हूँ इसको, इसको एक नाम दे दो आप, लिप्स करके नाम दे देता हूँ। ओके बोल दिया, कंट्रोल डी। अभी क्या है आइज के लिए आता हूँ। एक्चुअली आइज को कलर चेंज करने का तरीका अलग है। अभी वैसे ही मैं इसमें थोड़ा वैसे एडिट करके आपको इसमें दिखा रहा हूँ, लेकिन उसका तरीका कैसे है वो मैं कुछ और भी अलग टूल्स आएंगे आगे के वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा। अभी के लिए क्या है वैसे ही थोड़ा नॉर्मल कलर ऐसे चेंज कर देते हैं।
हाँ, वो जो एक्चुअली कैसे वर्क करना है उसके बारे में आगे बताऊंगा आपको। ओके, अभी इसको क्या है, ऐसे दोनों को एडिट करके अभी मैं शिफ्ट के साथ एडिट किया, मैं पहले इसको एडिट किया, बाद में क्या है शिफ्ट पकड़ के इसको लिया तो ऐड हो गया। दोनों ऐड होने के बाद अभी सिलेक्ट सेव सिलेक्शन बोलना है। सेव सिलेक्शन में आके इसको मैं नाम क्या देता हूँ, अभी आइज दे देता हूँ, आइज करके दिया, ओके बोलता हूँ। यानी अभी क्या होगा, आइज सेव हो गए। सो अभी इसमें आता हूँ, अभी क्या है मुझे अभी ये ड्रेस को एडिट करना है। ओके, इस ड्रेस को क्या है ऐसे एडिट कर लेता हूँ, थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ, थोड़ा इसको ऐसे क्या है ऐसे एडिटिंग कर लेता हूँ। अभी थोड़ा बाहर से ले रहा हूँ ऐसे, वो ऐसे लेके आप कैसे वर्क करना है वो आगे बताऊंगा आपको। अभी इसको क्या है ऐसे एडिटिंग कर लेना कंप्लीट, एक कंप्लीट राउंड एडिटिंग कर लेता हूँ। ओके, अगर इसमें आपका अभी क्या है सिंगल पोर्शन है ड्रेस का, अगर अलग अलग है तो ऐसे आप अलग अलग आप नाम से भी सेव कर सकते हैं। अभी टॉप बोलता हूँ, नहीं तो पैंट बोलता हूँ, ओके, शर्ट बोल सकते हैं, पेटा, ये सब जो भी रहता है हर अलग अलग नाम से वो उसका क्या ऑब्जेक्ट रहता है उसी नाम से आप सेव कर सकते हैं। अभी इसको क्या है सिलेक्ट सेव सिलेक्शन बोलता हूँ। सेव सिलेक्शन बोल के अभी इसमें क्या है ड्रेस करके नाम देता हूँ, ओके बोलता हूँ। सो ड्रेस हो गया। ओके, ड्रेस हुआ, लिप्स हुआ, आइज हो गए और स्किन एडिटिंग हो गया। अभी क्या है इसको, अभी इतना होने के बाद अभी इस फाइल को सेव करता हूँ। अभी इस फाइल को क्या है सेव करता हूँ, फाइल सेव एज बोलता हूँ। सेव एज बोल के अभी इसी में क्या है सेव कर देता हूँ। अभी पीएसडी में सेव करना है। पीएसडी में क्या है इसको नाम है black & white करके नाम दिया मैं। इसको क्या है पीएसडी में सेव करता हूँ। पीएसडी बोले तो Photoshop डॉक्यूमेंट, इस फॉर्मेट में सेव करता हूँ। सेव होने के बाद अगर समझो आपने इस, इसको जेपीजी में आपने सेव किया तो बाद में वो एडिटिंग जो भी हमने सेव किया है वो आपको नहीं मिलता है, इसीलिए मैंने पीएसडी में सेव किया। सेव करने के बाद ये स्टेप को ध्यान रखना है, इस फाइल को क्लोज करना है। ओके, इस फाइल को क्लोज करने के बाद जो सेव्ड फाइल है उस फाइल को आपको ओपन करना है। अभी इसमें क्या है पीएसडी black & white करके सेव है, इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद अभी आपको क्या करना है, स्किन का कलर चेंज करना है। स्किन का कलर चेंज करने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, पहले उस सिलेक्शन को लोड कर लेता हूँ। जो सिलेक्शन हमने सेव किया है, अभी सिलेक्ट लोड सिलेक्शन में आके इसको मैं क्या करता हूँ, स्किन को क्लिक करके इसको क्या करूँ ओपन ओके बोलता हूँ। तो क्या हो गया, ये ओपन हो गया। अभी सिलेक्शन आ गया। सो अभी इसको मैं क्या करता हूँ, इमेज एडजस्टमेंट, हाँ इसको क्या है कलर बैलेंस में आ जाओ।
ओके, इसको हम और एक क्या बोल सकते हैं, इसको कंट्रोल बी भी बोल सकते हैं। कंट्रोल बी बोलने से भी क्या है, ये आ जाएगा। ओके, इसको ऐसे लेता हूँ मैं। ओके, कलर बैलेंस आ गया। सो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, कलर बैलेंस आने के बाद इसमें देखो तीन टाइप के टोन्स है, एक मिड टोन है, शेडो है और हाईलाइट है। इन तीनों टोन का यूज करना है। पहले मैं मिड टोन रख के अभी मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा रेड की तरफ लेता हूँ और इधर थोड़ा लेफ्ट में ले लो, लेफ्ट में यानी मजेंटा है, और थोड़ा येलो की तरफ आता हूँ। थोड़ा माइल्ड टोन आ रहा है इधर, आपको दिख रहा है। ओके, थोड़ा माइल्ड टोन आने के बाद इसको छोड़ देना है। अभी इतना, ये इसमें एक ध्यान रखने वाली बात क्या है, ऊपर का लाइन राइट साइड में जाता है और नीचे दोनों लाइन है दो लेफ्ट में जाते हैं। इसको थोड़ा बेसिक है ये, थोड़ा आप ध्यान रख लेना। अभी इसमें क्या है, शेडो में आता हूँ, कितना जाना है वो इधर देख के कर लेना आप। ओके, अभी मैं शेडो में आता हूँ। शेडो में क्या है, सेम थिंग रिपीट करता हूँ। इधर इधर भी क्या है, इधर राइट साइड लेता हूँ इसे और इसको क्या करो, थोड़ा लेफ्ट में ले लो और थोड़ा लेफ्ट में ये भी ले लेता हूँ। थोड़ा देखो अभी और थोड़ा आपको स्किन टोन लगने लगा अभी। ओके, यानी अभी क्या हो गया, ये शेडो कंप्लीट हो गया। अभी मैं हाईलाइट में आता हूँ, हाईलाइट में आता हूँ तो हमको फाइनल रिजल्ट मिल जाता है। हाईलाइट में आके क्या करता हूँ अभी, इधर इधर क्या है, हाईलाइट में आके आप क्या करो, इसको भी क्या है ऐसे ऐसे ले लो। ओके, अभी आपको स्किन टोन लग रहा है, कंप्लीट स्किन टोन लग रहा है। ओके, आपको जितना चाहिए उतना आप ऐसे सेट कर लेना। ओके, और चाहे तो आप थोड़ा जूम करके देख लो, देख के क्या है ऐसे इसको मैं स्किन टोन ले लेता हूँ। ओके, ये क्या है, ये ऐसे कंप्लीट स्किन टोन आ गया। लेकिन अभी क्या है, इसमें सिर्फ हमने स्किन का कलर दिया है ना, इसलिए आपको थोड़ा और दिखता है स्टार्टिंग को। ओके, इसको मैं कंट्रोल डी बोल देता हूँ। ओके, अभी इसको क्या है, थोड़ा अंडू कर लेता हूँ। अभी ये सिलेक्शन है, इधर क्या है आप इसको थोड़ा अंडू किया, सिलेक्शन है, और थोड़ा रिच करने के लिए और एक बार जाता हूँ मैं, अगर आपको और थोड़ा रिच चाहिए तो वैसे आप नॉर्मली पहले ही कर सकते हैं। अभी इसको थोड़ा और थोड़ा ऐसे, इसको राइट साइड में लिया और इसको थोड़ा लेफ्ट में लेता हूँ और थोड़ा स्किन टोन आ गया अभी। ओके, अभी थोड़ा आपको रिच ठीक से लग रहा है, इसको मैं ओके बोलता हूँ। अभी ओके बोल के आप क्या करो, अभी अभी क्या है आपको स्किन टोन जैसा दिख रहा है। इसको कंट्रोल डी बोल के अभी मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा जूम आउट कर लो, कंट्रोल डी बोलो, कंट्रोल डी बोल के थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। जूम आउट करके अभी आपको स्किन टोन लग रहा है। अभी इसमें और एक एक बात है, इसमें क्या है, अभी समझो इसको अभी मैं एडिटिंग इधर से किया होता, अभी ये लाइन जैसा लग रहा है आपको इधर। ओके, अगर एडिटिंग मैं इधर से किया होता तो अभी क्या है, इस लाइन को कुछ कर नहीं सकते थे। ओके, ये लाइन जैसा और दिखता था इधर, तो इसीलिए मैं थोड़ा ऊपर से ले आया हूँ। सो अभी इसको मैं क्या करता हूँ, ये क्या है इधर है हिस्ट्री ब्रश टूल करके है, इधर क्या है हिस्ट्री ब्रश करके है एक टूल। ओके, अभी मैं क्या करता हूँ, कौन सा भी ऐसा एक इमेज ले लो। अभी इसमें एक फोटो लेता हूँ, इस फोटो में अभी मैं क्या करता हूँ, इधर है ब्रश ले लो, ब्रश लेके कौन सा भी कलर लेके ऐसे ड्रैग करता हूँ। तो अभी ये क्या हुआ, हो के गया ये जो भी आप ड्रैग कर रहे हो ये हिस्ट्री हो रहा है, अभी हिस्ट्री हो गया। सो अगर इसको आपको निकालना है बोले तो अभी मैं क्या करता हूँ, हिस्ट्री ब्रश टूल करके है इधर। ओके, हिस्ट्री ब्रश क्या करता है, जो भी आप काम किए रहते हैं उसको क्या है, अभी थोड़ा ब्रश बड़ा कर रहा हूँ मैं, क्लोज ब्रैकेट करने से square bracket, square close bracket करने से क्या है, छोटा और बड़ा होता है, ओपन ब्रैकेट करने से छोटा होता है, क्लोज ब्रैकेट करने से बड़ा होता है। इसको मैं एरेज करता हूँ ऐसे। अभी देखो जो आपने वर्क किया है उसको निकाल रहा है। हिस्ट्री ब्रश क्या करता है, जो भी हम काम करते हैं उस काम को वो निकालता है। इसका ओपेसिटी अगर मैंने कम किया तो थोड़ा थोड़ा करके ऐसे निकलता है। ओके, ये समझ में आया। अगर ओपेसिटी फुल है तो आप फुल जाता है ऐसे, अगर पूरा ही निकालना है तो वो आपको पता है रिवर्ट, एफ ट्वेल्व बोलेंगे तो रिवर्ट हो जाता है, यानी पहले पहले जैसा हो जाता है। ओके, ये हिस्ट्री ब्रश टूल आपको समझ में आ गया। इस हिस्ट्री ब्रश टूल को अभी मैं क्या करता हूँ, इधर यूज करता हूँ। ओके, हिस्ट्री ब्रश लेके इसको आप क्या करो, ब्रश थोड़ा छोटा करके ओपेसिटी क्या है इसका एक ट्वेंटी रखता हूँ, टू बोलेंगे तो ट्वेंटी हो गया, इधर देखो ये हो गया। ओके, अभी आपको क्या बता रहा था वो हंड्रेड था, ये जीरो बोलेंगे तो हंड्रेड हुआ, अभी मैं टू बोलता हूँ तो ट्वेंटी हो गया, इधर ट्वेंटी हो रहा है। ट्वेंटी होने के बाद ये एक बार इधर बीच में ही ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ मैं। और ब्रश को कभी भी क्या है थोड़ा स्प्रे ही रखना है, स्प्रे है अभी। ओके, शिफ्ट पकड़ के क्लोज ब्रैकेट करेंगे तो हार्ड होता है, इधर चेंजेस दिख रहा है आपको। शिफ्ट पकड़ के ओपन ब्रैकेट करने से स्प्रे होता है, ये आपको पता है। अभी इसको पहले एक बार इधर रोल करने के बाद अभी थोड़ा आप जूम कर लो, जूम करके थोड़ा बाहर से ऐसे ऐसे थोड़ा रिमूव करना है, और ओपेसिटी ज़्यादा रख के नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा करके आप कर लो तो हेयर्स और स्किन जो मर्ज हुआ है ना पोर्शन है, वो पोर्शन आपको ठीक से दिखेगा। ओके, इतना हो गया। इतना होने के बाद इधर तक भी आप ले लो, ऐसे थोड़ा थोड़ा करके निकालना है। ज़्यादा ओपेसिटी रखेंगे तो एकदम से जाता है तो और दिखता है वो, तो इसको क्या है माइल्डली आपको क्या करना है, वर्क करना है इस पर। ओके, थोड़ा ब्रश छोटा करके आराम से आप वर्क कर लो इसको। ओके, सो इसके ऊपर भी एक बार रोल कर रहा हूँ मैं इधर, तो अभी क्या हुआ, ये ऐसे एरेज हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, अभी देखो इधर आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं है, अभी अभी ठीक से मर्ज दिख रहा है आपको। ओके, सो इतना होने के बाद अभी क्या है, जो भी सिलेक्शन है उसको एक एक करके लोड कर लेता हूँ मैं। अभी इसमें क्या करता हूँ, इमेज सॉरी इसमें क्या करो आप, अभी आप क्या करो इसमें सिलेक्ट में जाके लोड सिलेक्शन, लोड सिलेक्शन में आके क्या करता हूँ, पहले आप लिप्स ले लेता हूँ, ओके बोलो। सो इधर क्या है थोड़ा जूम कर लो, जूम करके कंट्रोल यू बोलता हूँ, कंट्रोल यू बोलेंगे तो ह्यू सैचुरेशन आता है। इसके लिए क्या है सिंगल कलर है इसीलिए इधर मैं ह्यू सैचुरेशन यूज करता हूँ। वो कहाँ है, इमेज एडजस्टमेंट ह्यू सैचुरेशन करके है, इधर आता हूँ। इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको इसके बारे में बताया हुआ है। ओके, उसका मैं आई बटन में आपको वो वीडियो भी दे देता हूँ, आप उसको भी थोड़ा चेक कर लेना। सो अभी इधर क्या है, ह्यू सैचुरेशन में आके इसको क्या है, थोड़ा सैचुरेट ज़्यादा कर लेता हूँ। आपको कलर कौन सा चाहिए वो कलर आप दे दो इधर। ओके, कलर आपको जो चाहिए वो कलर दे दो। सो इसमें क्या है, सैचुरेट ज़्यादा कम आप कर सकते हैं और लाइट और डार्क भी ऐसा कर सकते हैं। थोड़ा मीडियम रखता हूँ, इतना रख के अभी मैं ओके बोल देता हूँ, कंट्रोल डी। ओके, ये हो गया। अभी क्या है, नेक्स्ट क्या है, अभी सिलेक्ट लोड सिलेक्शन, फिर से क्या है, अभी मैं आइज ले लेता हूँ, आइज लेके ओके बोलता हूँ। इसको क्या करो आप, कंट्रोल यू बोलो। कंट्रोल यू बोलने से ह्यू सैचुरेशन आ रहा है, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको पहले मैं कलराइज बोलता हूँ। अभी जो भी सिंगल कलर रहता है तो उसको हम कलराइज बोल देते हैं। अगर मल्टी कलर चेंज करना है तो ये निकाल के भी आप कर सकते हैं। ओके, अभी जो मैं बताया उस वीडियो को आप रेफर कर लेना। सो अभी इसको क्या है, कलर थोड़ा ब्लूइश रखता हूँ, रख के इसको क्या है सैचुरेट थोड़ा कम रखता हूँ। आप ज़्यादा करेंगे तो ऐसे फोकस होता है। सो इसको थोड़ा माइल्ड रखता हूँ, माइल्ड रख के इसको क्या है थोड़ा डेप्थ भी लेके आओ, थोड़ा डार्क बनता है। सो इतना रख के अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ओके बोल देता हूँ। सो अभी क्या हो गया, ये आइज हो गया। सो अभी नेक्स्ट क्या है, आपको सिलेक्ट लोड सिलेक्शन। अभी मैं इसमें सिलेक्ट में आके लोड सिलेक्शन लेता हूँ। लोड सिलेक्शन अभी ड्रेस लेता हूँ, ड्रेस लेके इसको ओके बोलता हूँ। सो अभी ये ड्रेस आ गया। ड्रेस के लिए क्या करता हूँ, control U, control U, colorize बोलो। कलराइज बोल के अभी क्या है, आपको जो शेड आपको चाहिए वो शेड आप क्या है ऐसे दे सकते हैं। थोड़ा डेप्थ देता हूँ, डेप्थ दे के इसमें क्या करो, कौन सा भी आपको शेड चाहिए वो शेड आप इधर दे सकते हैं। अभी इसे ऐसे इसको ओके बोल दिया। ओके, अभी देखो ग्रेन्स वगैरह पूरा क्लियर है। ओके, बहुत अच्छी तरह से ड्रेस का कलर चेंज हो गया। ओके, सो अभी नेक्स्ट क्या है, आपको थोड़ा हेयर्स आपको क्या है वो ब्लैक एंड व्हाइट दिख रहे हैं। ओके, इसको मैं क्या करता हूँ, अभी एक ब्रश लेता हूँ। ओके, हेयर्स के लिए क्या है, एक ब्रश लेता हूँ। ब्रश लेके अभी क्या करता हूँ, कलर में आऊँ। कलर में आके अभी मैं इधर एक रेड कलर ले लेता हूँ, लेके ओके बताया। सो अभी इसको क्या है ऐसे ड्रैग करता हूँ तो ऐसे आ रहा है। ब्रश को क्या करो, थोड़ा स्प्रे रखो, शिफ्ट ओपन ब्रैकेट करने से स्प्रे होता है। तो स्प्रे रख के ब्रश में कलर क्या है थोड़ा मरून ले लेता हूँ, ऐसे थोड़ा रेड डार्क रेड ले लेता हूँ, मरून कलर ले लेता हूँ। लेके आप क्या करो, इधर ऐसे ड्रैग करो। तो अभी क्या है, ब्रश से हम लगा रहे बोले तो उसके ऊपर लग रहा है अभी। ओके, हमको क्या चाहिए, उसके अंदर लगे जैसा दिखना चाहिए। तब मैं क्या करता हूँ, इसको जो अभी मोड क्या है इसका नॉर्मल है, इसको मैं डार्कन कर लेता हूँ। ओके, सो इसको डार्कन करके आप ऐसे रोल करो तो अभी देखो अंदर की तरफ लग रहा है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, अभी इसको मैं क्या करता हूँ, जहां जहां पे भी वो शाइनिंग है, अभी ओपेसिटी एक दस रख के वन बोले तो टेन परसेंट आया, तो इसको ऐसे रोल कर लेता हूँ। ओके, क्लिक छोड़े बिना आपको क्या है कंप्लीट करना है। ओके, इसको आप क्या करो, क्लिक को छोड़ना नहीं है, माउस का क्लिक को छोड़ना नहीं है, ऐसे ही रोल कर लेता हूँ। ओके, इसको थोड़ा ऐसे क्या करो, ऐसे ड्रैग कर लो आप।
ओके, थोड़ा माइल्ड टोन आ रहा है। अगर ऐसे कुछ बाहर गया तो आप क्या है हिस्ट्री ब्रश से आप कर सकते हैं। अगर समझो आपने अभी मैं टेन परसेंट ओपेसिटी दिया है, अगर और थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो और एक बार आप क्लिक करके ऐसे रोल कर सकते हैं। क्लिक छोड़ के और एक बार आप क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो क्या होता है, और एक बार उसमें टेन परसेंट ऐड हो जाता है। ओके, सो इतना करने के बाद अभी ये हो गया। थोड़ा आपको इमेज का है फिर भी थोड़ा फोकस लग रहा है। सो अभी इसको मैं क्या करता हूँ, अभी इमेज एडजस्टमेंट में आता हूँ, आके इसको क्या करो आप ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट में आके इसको थोड़ा डेप्थ दे देना, ऐसे थोड़ा डेप्थ दे देता हूँ। ओके, इसको थोड़ा सैचुरेट कर लो, कॉन्ट्रास्ट कर लो, थोड़ा कॉन्ट्रास्ट करके इसको मैं थोड़ा ऐसे छोड़ देता हूँ। ओके, ये समझ में आ गया आपको। थोड़ा कॉन्ट्रास्ट रख के इसको ओके बोल देता हूँ। अभी देखो नियरिंग पूरा कलर वर्क हो गया अभी। ओके, हेयर्स में आपको दूसरा शेड चाहिए तो कौन सा भी शेड आप दे सकते हैं। ओके, आपको दूसरा अलग शेड चाहिए तो अलग कलर लेके आप शेड्स दे सकते हैं। ओके, अगर ऐसा कुछ एक्सेस आया है तो इसको आप क्या करें, क्या कर सकते हैं, इधर हिस्ट्री ब्रश लेके थोड़ा जूम करके आप वर्क कर सकते हो इधर। अभी समझो इधर थोड़ा बाहर आया है कलर, इधर आपको थोड़ा दिख रहा है। अभी देखो ऐसे लेंगे तो क्या है, ऐसे ही निकल जाएगा। ओके, ऐसे आप निकाल सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, इधर जो भी एक्सेस है इसको मैं ऐसे निकाल सकता हूँ। ओके, ये समझ में आ गया आपको। ओके, सो अभी इसको क्या है, ऑटो लेवल भी आप बोल सकते हैं, इमेज एडजस्टमेंट ऑटो लेवल बोलेंगे तो थोड़ा डेप्थ आता है। ओके, अगर आपको डेप्थ ज़्यादा दिख रहा है या कम दिख रहा है तो आप अंडू करके फिर से आप क्या है ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट से भी आप वर्क कर सकते हैं। अभी समझो इधर थोड़ा नॉइज लग रहा है, इस फोटो को मुझे क्या करना है, अभी थोड़ा स्मूथ करना है बोले तो वो नीट इमेज में इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है। हाँ, अभी उसमें क्या है, आप क्या है अभी सिलेक्ट में जाके लोड सिलेक्शन बोलो, लोड सिलेक्शन बोल के अभी मैं क्या करता हूँ इधर स्किन में ही आता हूँ, आके ओके बोलता हूँ। अभी ये स्किन लोड हो गया। सो अभी फिल्टर में आके आप क्या करो, नीट इमेज रिड्यूस नॉइस करके है, इसके अंदर आ जाओ। आने के बाद थोड़ा ऐसे जूम कर लेना, ऐसे एक नॉइस फिल्टर, इस इधर एक बॉक्स ड्रैग करता हूँ, नॉइस फिल्टर सेटिंग को क्लिक करो। नॉइस फिल्टर सेटिंग को क्लिक करने के बाद एक ऐसे बॉक्स लेना है, तो आपको प्रीव्यू बताता है, वो थोड़ा स्मूथ हो रहा है। आपको जितना पोर्शन चाहिए उतना पोर्शन आप सेलेक्ट करके आप इधर आके इसको लेके बाद में आप क्या करो, अप्लाई करो। जो भी पोर्शन सिलेक्टेड है वो सब क्या है नीट इमेज में स्मूथ हो जाएगा। ओके, अभी ये आपको समझ में आ गया। ओके, इसमें कुछ नॉइज़ वगैरह है, ऐसे इधर कुछ कहीं पे ये नॉइज़ आ जाता है, ऐसा कुछ है तो आप ऐसे इधर स्मड्ज टूल करके है, इधर क्या है ऐसे, अभी इधर क्या है ब्लर में स्मड्ज टूल करके है, इसको लेके आप क्या है ऐसा थोड़ा मूवमेंट आप करेंगे तो भी थोड़ा क्लिक करके ऐसे मूवमेंट करना है, थोड़ा मूवमेंट करके छोड़ना है, तो क्या है ऐसे स्मूथ होते जाएगा वो। इधर क्या है ऐसे स्मूथ आप कर सकते हैं। ओके, थोड़ा जूम करके करना है, ऐसा कुछ नॉइज वगैरह आपको दिख रहा है बोले तो आप क्या है ऐसे थोड़ा स्मूथ कर सकते हैं ऐसे, ये सब करके आप चेक कर लेना।
ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, स्किन टोन वगैरह एकदम आसानी से आप बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। अभी ये नीट इमेज क्या हुआ है, थोड़ा ज़्यादा स्मूथ हो गया है, आप अपने हिसाब से आप कर लेना। होने के बाद अभी इसको क्या है, थोड़ा मैं इसको और थोड़ा ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट में लाता हूँ। ऐसे ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट है, इसमें ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट में आके अभी मैं क्या करता हूँ, थोड़ा डेप्थ वगैरह आप दे सकते हैं, ऐसे थोड़ा अभी कॉन्ट्रास्ट कर लेता हूँ, सिर्फ कॉन्ट्रास्ट कर करके ओके बोल देता हूँ। ओके, सो देखो अभी ये क्या है, black and white to colour हो गया। अगर इसमें कुछ आपको डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।